पानीपत सनोली रोड पर हालात हुए बेकाबू। देखिए ये कार बीच में फंसी हुई है, रात से ट्रक
नमस्कार, City Tehelka news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ नवीन। और एक बार फिर सनोली रोड से गुजर रहे थे तो सनोली रोड के हालात
यहाँ पर सनोली रोड पर पैदा हो गई है और
सोचा कि आप लोगों तक को एक बार फिर से दिखाएं कि आप सनोली रोड पर आना चाहते हैं तो फंस सकते हैं आफत में, क्योंकि आफत अभी भी सनोली रोड पर लोगों के सामने ऐसे ही बनी हुई है।
यहाँ देखने योग्य बाकी है। देखिए सभी जगह पानी ही पानी।
और ये तस्वीरें हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि पहले भी कई बार हमने आपको हालात दिखाए, लेकिन हालात अभी भी सुधरे नहीं हैं। हालात अभी भी जस के तस बने हुए हैं। ये देखिए आखिर कब कब लोगों को राहत मिलेगी। देखिए गाड़ियां फंसी नज़र आ रही है। सामने एक ट्रक आप तस्वीरों में देख सकते हैं। ट्रक रात का यहाँ पर बताया जा रहा है कि ख़राब हो चुका है गहरे गड्ढों के कारण। और रात से बताया जा रहा है कि ट्रक भी यहीं पर फंसा हुआ है। और अब ये गाड़ी यूपी नंबर की ये गाड़ी है, ये देखिए ये भी फंस चुकी है, फंसी हुई है। और सामने तस्वीरें आप देखिए, जाम की स्थिति लगातार सनोली रोड पर बनी रहती है। दोनों ओर की ये तस्वीरें हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि आप यदि सनोली रोड पर आते हैं तो सावधान होने की ज़रूरत इसलिए है ताकि आप भी परेशानी में न फंसे, किसी समस्या में न फंसे। ये हालात आप खुद देख लीजिए। देखिए गाड़ियाँ इस प्रकार से फंसी हुई है, सभी के सभी परेशान हैं जो लोग। देखिए एक सामने और एक ऑटो और फंस चुका है। ये हालात बने हुए हैं सनोली रोड के। सनोली रोड के हालात पिछले लंबे समय से ऐसे ही बने हुए हैं। लगातार लोगों को दिक्कतें आ रही हैं। दिक्कतें इसलिए आ रही है क्योंकि सनोली रोड पर जल भराव है। जल भराव के कारण गहरे गड्ढे बने हुए हैं पिछले लंबे समय से। और अब कावड़ के समय में आपने देखा कि किस प्रकार से जो कावड़िए थे उनको काफ़ी दिक्कतें आई थी। यहाँ के जो सामाजिक लोग थे उन्होंने यहाँ पर काम अपने पैसों से करवाया, उन्होंने रोड़ा मिट्टी यहाँ पर डलवाया था। लेकिन अभी भी अभी भी हालात ऐसे के तैसे बने हुए हैं। और ये तस्वीरें हम आपको सिर्फ और सिर्फ इसलिए दिखा रहे हैं ताकि आप भी यदि सनोली रोड पर आते हैं तो सावधानी बरते। सावधानी इसलिए बरते ताकि ये देखिए ये लोगों के हालात, ये देखिए जो लोग महंगे कपड़े डालकर निकलते हैं, महंगी गाड़ियां लेकर निकलते हैं, वो फंस रहे हैं सनोली रोड पर। सनोली रोड के ये हालात देखिए, देखिए किस प्रकार लोग परेशान हैं। परेशान इसलिए हैं कि सनोली रोड पर अभी भी स्थिति जैसे कि तैसी बनी हुई है। ये देखिए, देखिए एक ऑटो जिसमें कुछ यात्री बैठे आपको नजर आएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये ऑटो फंसा है। सामने बाइकें आप देख सकते हैं, पीछे आप गाड़ियां देख सकते हैं। एक और गाड़ी अब फंस चुकी है। ड्राइवर बाहर जाकर देखिए, गाड़ी के पीछे एक और ई रिक्शा, गाड़ी के पीछे और एक ई रिक्शा फंस चुकी है। और देखिए लोग काफ़ी बहस भी करते नज़र आ रहे हैं। देखिए लाइव तस्वीरें हम आपको इसलिए दिखा रहे हैं ताकि आप सनोली रोड पर आएँ तो सावधानी बरते। सावधानी इसलिए बरते ताकि आप भी इस बड़ी आफत में न फंस सके। देखिए लोग परेशान हैं और इसी परेशानी के चलते लोगों को काफ़ी दिक्कतें, देखिए इस पानी से होकर जो लोग निकल रहे हैं उनको ज़रूर आ रही है। देखिए ये देखिए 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 लोग किस प्रकार से यहाँ पर परेशान इसलिए है। देखिए देखिए ये इसलिए परेशान हैं कि जो भी लोग यहाँ से निकलते हैं वो लोग फंस जाते हैं। देखिए देखिए लोग कितने परेशान हैं, लोग आपस में। ये हालात हम आपको सनोली रोड, पानीपत सनोली रोड के दिखा रहे हैं, जो रास्ता उत्तराखंड को जाता है, उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाला ये मुख्य मार्ग है। लेकिन हालात पिछले लंबे समय से ऐसे ही बने हुए हैं।
चढ़ तो नहीं रहे, बता मैं क्या करूं।
तो देखिए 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 सनोली रोड पर किस प्रकार से लोग समस्या में फंसे नजर आ रहे हैं। ये समस्या कोई नई समस्या नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये खबर दिखाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि ये लोग जिस प्रकार से समस्या में फंसे हैं, आप लोग इस समस्या में न फंसे। कुछ लोग स्थानीय लोग हैं जो यहाँ से हर रोज़, हाँ जी,
हर बार शाम को बैठ के बता रोज रोज का ड्रामा।
तो देखिए लोग गालियां तक निकाल रहे हैं। गालियां तक इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि ये लोग परेशान हैं। सर क्या नाम है, क्या दिक्कत आ रही है?
मेरा सर नाम शराफत अली है, मैं यहीं का स्थायी निवासी हूँ, 12 वार्ड का, बिजन कॉलोनी का। सर हमारे रोड के हालात देखिए आप, हम कॉलोनी से बाहर निकलते हैं, हमारा निकलना नहीं होता, अक्सर कर हमारा निकलना होता है। सर ये रात से फंसा हुआ है ट्रक, इसकी कमानी टूट चुकी है और कमानी इसका टायर निकाल के अभी इसको जनरेटर से खींचा जाएगा। सर यहाँ पे आप देखिए, ये हालात हैं कि निकलना मुश्किल हो रहा है, यहाँ पे लोगों का निकलना मुश्किल हो रहा है। बाइक देखा कैसे जाम लगा हुआ है, लेकिन ये
अच्छा,
ग्रामीण क्षेत्र से आता है। यहाँ पे कोई भी नेता या कोई भी विधायक आके एक बार ये नहीं देखता, वोट मांगने के लिए तो आते हैं, लेकिन यहाँ पे आके कोई भी ये नहीं देखता कि यहाँ पे हो क्या रहा है, पब्लिक कैसे परेशान है, कैसे पब्लिक अपने निकल रही है। बहुत से को तो दुर्घटना होती है, चोट लग जाती है, गिर जाते हैं गड्ढों के अंदर, पता ही नहीं लगता पानी के अंदर गड्ढा नहीं है। बहुत से अब देखिए ये कुछ तो रोड खराब, कुछ ये पत्थर डाल रखे हैं, पत्थरों से बाइक टकराती हैं, गिर जाती हैं। रात में अंधेरे में, तो दिन में दिख रहा है, अंधेरे में क्या दिखेगा आने वाले को। अब जो अनजान व्यक्ति है जिसको पता है शहर का है भाई वो रास्ता ख़राब है, जो बाहर से बंदा आता है, यूपी से जोड़ने वाला रोड है ये, जो बाहर से बंदा आता है उसको क्या पता रोड ख़राब है, यूपी की तरफ से आएगा उसको क्या पता रोड ख़राब है। अब ये यहाँ के हालात हैं, कैसे निकलेंगे लोग बताइए आप।
जिम्मेदार किसे मानते हैं?
विधायक जी हमारे उनको जिम्मेदार मानते हैं क्योंकि उनके क्षेत्र में ये रोड आता है,
कौन सी विधानसभा जाता है?
ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र से आता ही है जी।
अच्छा, तो कभी आया है कोई नेता आप लोगों?
कोई नेता नहीं आता जी, कॉलोनी के अंदर तो आ जाते हैं, वो भी सिर्फ प्लेटें लगाने के लिए आते हैं। आज तक वहाँ पे भी कोई काम नहीं हुआ कॉलोनी के अंदर भी, सिर्फ प्लेटें लगाने के लिए आते हैं। कॉलोनी का काम कई बार कागजों के अंदर हो चुका है, रोड का भी कागजों के अंदर हो चुका है, लेकिन प्रॉपरली वैसे ऑन कोई काम नहीं हुआ। कागजों के अंदर तो बतेरे काम हुए हैं।
लोग ये भी पता लग रहा है कि लोग गिरते हैं, रोड चोटिल हो रहे हैं।
अजय भाई जी, भाई साहब रोज़ गिरते हैं, डेली का काम हो रहा है। अब ये देखिए ना आप, रात से फंसा हुआ है ये ट्रक, बेचारा गरीब आदमी, इसकी मजदूरी दिहाड़ी इसकी मारी गई, गरीब आदमी कमानी टूट गई। अब आप देखिए कैसी हालत में खड़ा है ये। ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र से आता ही है।
जो लोग यहाँ से निकल रहे हैं, जो लोग यहाँ से निकल रहे हैं उनको भी कुछ कहना चाहोगे आप?
उनको सर यही कहना चाहूँगा कि भाई जो अनजान व्यक्ति है वो वापसी अपना रास्ता कोई और इधर से निकल जाए, कहीं से भी जहाँ से आसान लगता हो। अगर यहाँ से निकलना है तो फिर बड़ी आसानी से बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा उसको जब यहाँ से निकला जाएगा। ऐसे तो यहाँ से निकलना मुश्किल है।
ऐसे तो जैसे कहते हैं ना 12 बरस का वनवास काटना, वो वनवास काट के यहाँ से निकलना पड़ता है। बच्चे साथ मिले, हालात बद से बदतर है भाई साहब, यहाँ बद से बदतर हालात हैं।
तो हालात बद से बदतर हैं, ये कहना है यहाँ के जो निवासी है, यहाँ के रोज़ निकलने वाले लोग हैं, उनका ये कहना है। और देखिए ट्रक, ये ट्रक बताया जा रहा है कि पूरी रात से ऐसे ही यहाँ पर फंसा हुआ है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ गरीब लोगों को ही क्यों आखिर इन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है? आखिरकार क्यों, कब तक ये लोग इस प्रकार से इन समस्याओं से जूझते रहेंगे? कब सनोली रोड का समाधान होगा? देखिए तमाम तस्वीरें हमने आपको पहले भी दिखाई और ख़बर दिखाने का आज मकसद सिर्फ इतना है कि यदि आप सनोली रोड से होकर गुजर रहे हैं तो सावधानी सावधानी बरते। देखिए हम करीब एक घंटे से यहाँ पर देख रहे हैं, जो भी गाड़ी आती है वो फंस जाती है गहरे गड्ढों में। और तस्वीरें देख सकते हैं, लोग धक्के लगाकर गाड़ियों को यहाँ से निकाल रहे हैं, क्योंकि जो लोग यहाँ फंसते हैं इनसे बेहतर इस समस्या को, सनोली रोड के हालात को कोई नहीं समझ सकता। तमाम लोगों से अपील, वीडियो को जितना भी शेयर हो सके शेयर ज़रूर करें। पानीपत सनोली रोड के ये हालात हमने आपको इसलिए दिखाए ताकि आप भी यदि सनोली रोड पर आते हैं तो सावधानी बरतें। ये सनोली रोड के देखिए पीछे लंबा जाम लगा हुआ है। जी कुछ और यहाँ के लोग हैं, उनसे भी एक बार बातचीत करना चाहेंगे। सर आप भी आए हो, देखकर क्या क्या लगा?
बहुत बुरा हाल है। जनानियाँ रिक्शा पर बैठ के जाती हैं, वो गिर जाती हैं, उनके हाथ पैर टूट जाते हैं। कोई सुनवाई नहीं इस रोड की है।
हाँ।
दुकानदार जो है छोटे मोटे बड़े सारे परेशान पड़े हैं, गाड़ी वाले हैं वो भी परेशान हैं। कोई इस रोड की सुनवाई नहीं है।
कब से हालात ऐसे ही है?
इसको तो 3 साल से हम ऐसे ही देख रहे हैं, जब भी बारिश आती है यही हाल हो जाता है।
अच्छा, किसी को देखा आपने कभी, या कोई नेता कोई अधिकारी आता है?
कोई भी नहीं आता है, कोई भी नहीं आता है।
हाँ। अच्छा, वोट के समय देखते हो?
वोट तो भाई अब वोट की तो कुछ कहो ही मत।
क्यों, आपने भी वोट?
आज वोट दे देते हैं तो ये रोड बना देंगे, वो तो एक बार आते हैं और वो कहते हैं एक बार तो दो फिर 5 साल बताएंगे।
हाँ। अच्छा
हाँ, वोट देने की कोई बात नहीं है।
अच्छा
वो तो कहते हैं एक बार दे के तो देखो, उसके बाद बताऊंगा।
अच्छा अच्छा।
सजा तो जब दूंगा जब हमारे को तैयार कर दोगे।
हाँ, ये तैयार करने की सज़ा मिल रही है।
और क्या, सजा तो यही है ना, वोट की तो सजा है।
अच्छा, दुकानदारी भी आपकी भी है।
दुकानदारी खत्म हो रही, भाड़ा नहीं निकल रहा है।
अच्छा, और ये ट्रक भी फंसा हुआ है।
रात से बेचारा फंसा हुआ, बताओ अगर पलट जाता तो कितने आदमी मर जाते।
हाँ,
हैं, कितने मर जाते। दूधिया जो है इसमें पटके खा रहे हैं सवेरे को,
हाँ, अच्छा, देखते हो रोज़?
हर रोज देखते हमारा घर भी यहीं है, हम कहाँ जाएंगे।
अच्छा, तो जो लोग यहाँ से निकल रहे हैं,
निकलते मजबूरी है उनकी, क्या करें, कहाँ जाएंगे, उन्हें तो इसी में रात दिन मरना है।
यूपी से जोड़ने वाला रोड है ये, अनजान आदमी को कैसे पता, शहर के बंदे को पता है, अनजान आदमी को कैसे पता है?
हाँ नहीं पता है।
क्या क्या नाम आपका?
राजकुमार।
तो देखिए, जो यहाँ के स्थानीय निवासी हैं उनको आपने सुना, दिक्कतें सभी को आ रही हैं, लेकिन हल कौन करेगा, सबसे बड़ा सवाल ये बना हुआ है सनोली रोड के स्थानीय लोगों का और जो लोग यहाँ से निकलते हैं उन लोगों का सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर कौन सनोली रोड के हालात का जायज़ा लेगा, कौन सनोली रोड की सुध लेगा। तमाम लोगों से अपील, वीडियो को जितना भी शेयर हो सके शेयर ज़रूर करें ताकि तमाम लोगों तक ये खबर पहुंच सके। आरोप लगाए जा रहे हैं नेताओं पर और अधिकारियों पर अनदेखी के कि कोई भी देखने तक नहीं आता। जब वोट का समय आता है तो सभी आते हैं, लेकिन इन हालातों को लेकर कोई भी सनोली रोड पर पहुंच नहीं रहा। तमाम लोगों से अपील, वीडियो को जितना भी शेयर हो सके शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।